हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में बिहार बोर्ड के क्लास ट्वेल्व के biology के answer key को जारी कर रहा हूँ। टोटल सत्तर प्रश्न है और यह जो है आपका आज का ही प्रश्न है। और इस वीडियो में जो है सेट एफ जो है पूरी तरह से देखेंगे, तो जो बच्चे के पास सेट एफ है वो answer key मिला ले, बाकी जिनके पास भी नहीं है वो चाहेंगे तो क्वेश्चन के अनुसार जो है वो मिला सकते हैं। टोटल सत्तर प्रश्न में केवल दो प्रश्न का इसमें आंसर नहीं है, क्योंकि वह दो प्रश्न मेरे पास नहीं है। बाकी जो भी प्रश्न है वो सरल का जो है आपका आंसर सही है, आप मिला ले। तो चलते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड एक पर, प्रमुख प्रदूषण है, तो यह जो है एक प्रकार का वायु प्रदूषण है, तो इसका आंसर एक होगा। सेकेंड है, निम्नलिखित में से कौन जैव आवर्धन प्रदर्शित करता है, तो यह जो है आपका ए और बी दोनों, पारा और डीडीटी दोनों प्रदर्शन करता है। तो सेकंड का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, फर्स्ट का आंसर होगा ऑप्शन ए। आगे देखते हैं, थर्ड नंबर प्रश्न है कि रेडियोधर्मी प्रदूषक के सबसे प्रतिकूल प्रभाव का परिमाण है, तो इसका जो है आपका आंसर जो होगा वो होगा जीव उत्परिवर्तन, इसका आंसर डी होगा। चार नंबर है हेरोइन है, तो चार नंबर जो आंसर होगा इसका होगा ऑप्शन सी। आगे देखते हैं पाँच नंबर प्रश्न, तो पाँच नंबर प्रश्न भी जो है आपका इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी होगा, पेंटोसिस, इसका आंसर बी होगा। सिक्स नंबर देखते हैं, तो सिक्स नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपका वो होगा एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी द्वारा। यह पूछा हुआ है कि डीएनए के न्यूक्लियोटाइड्स की व्यवस्था किसके द्वारा देखा जाता है, तो एक्सरे साइक्रोग्राफी के द्वारा देखा जाता है, तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन बी है। आगे देखते हैं सेवन नंबर, तो सेवन नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि जब डीएनए का एक विलगन टुकड़े इतना डिग्री और सेल्सियस पर रखा जाता है तो क्या होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका सी होगा, यह आरएनए में बदल जाता है, तो इसका आंसर डी होगा, इट्स चेंज इनटू आरएनए। जब इतना डिग्री पर रखा जाता है सेल्सियस पर तो यह जो होता है चेंज होकर आरएनए में बदल जाता है। तो सेवन नंबर का आंसर ऑप्शन डी है। एट नंबर देखते हैं, तो एट नंबर जो है मनुष्य के प्राथमिक मात्रात्मक लक्षण का उदाहरण क्या है, तो यह है त्वचा का रंग, इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, त्वचा का रंग। नेक्स्ट है, एक जीन के विभिन्न रूपों को कहा जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है, एक जीन के जो है प्रमुख जो विभिन्न रूप होते हैं इसको जो बोलते हैं एल एल कहते हैं, मतलब ये ऑप्शन बी आपका सही है। आगे देखते हैं टेन नंबर, तो दस नंबर का जो आंसर है रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है, तो दस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका होगा फेब्रियोन, तो इसका फिब्रोइन, इसका आंसर ये होगा। नेक्स्ट देखते हैं इलेवन नंबर, तो इलेवन नंबर जो है लाइसिन युक्त शक्ति रेटेन एवं प्रोटीन किसकी किस्म का है, तो यह जो होता है आपका आंसर होगा आपका मेज, इसका आंसर बी होगा, मक्का का है ये सब रूप। ग्यारह का आंसर बी होगा। बारह नंबर है पेनिसिलियम उत्पादन करता है, क्या उत्पादन करता है? तो इसका जो होगा ऑप्शन बी सही हो, डी सही होगा, ए और सी दोनों, इसका आंसर डी होगा। बारह का आंसर डी होगा, आप याद रख लेंगे, मिला लेंगे। तेरह नंबर प्रश्न है, तो तेरह में पूछा गया है निषेचन आंतरिक होता है, तो यह जो होता है तारा मछलियों में होता है, इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। आगे देखते हैं चौदह नंबर, तो चौदह नंबर प्रश्न है विभिन्नता का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी होगा, परिवर्तन, उत्परिवर्तन। पंद्रह नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी होगा। सोलह नंबर देखते हैं, तो सोलह नंबर का जो आंसर होगा वो आपका होगा असमंजात अंग, मतलब ऑप्शन बी जो होगा आपका सही है, सॉरी ऑप्शन डी सही है इसका। सोलह का जो होगा ऑप्शन डी सही है, होमोलोगस ऑर्गन्स होता है। सत्रह नंबर का आंसर देखते हैं, पीसीआर के दौरान होता है तो क्या होता है? तो सत्रह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी सही है। अठारह का आंसर देखते हैं, तो अठारह नंबर का आंसर जो है आपका सी सही है, प्रतिबंध एक्स एग्जाइम। आंसर आप इसका मिला लें, आंसर आपका अगर इंग्लिश में है तो आपका सी नंबर सही है। उन्नीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका ए सही है। बीस नंबर देखते हैं, तो बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो यह जो है प्रतिवर्ष सात अप्रैल को मनाया जाता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। आगे देखते हैं, तो इक्कीस नंबर प्रश्न में, इक्कीस नंबर प्रश्न में बोला गया है कि द्वारा विशेष होता है, इसका ऑप्शन बी होगा, प्रोटीन के अमीनो अम्ल का, इक्कीस का बी होगा। बाईस नंबर देखते हैं, कॉपर डी का कार्य क्या है? तो बाईस नंबर का आंसर जो है निषेचन को रोकना, इसका आंसर सी होगा। बाईस का आंसर सी होगा, स्टॉप फर्टिलाइजेशन। तेईस नंबर प्रश्न देखते हैं, तो तेईस नंबर प्रश्न का जो आपका आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन बी, यह वायरस के कारण होता है। चौबीस नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन डी, इनमें सभी, ये तीनों होते हैं, डीएनए परिवर्तन तकनीकी उपयोग करता है, ये तीनों आपका सही है, उपयुक्त सभी हो जाएगा, इनमें से सभी का ऑप्शन डी चौबीस का डी होगा। पच्चीस नंबर देखते हैं, तो पच्चीस नंबर का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन बी होगा, इंसुलिन। छब्बीस नंबर देखते हैं, तो छब्बीस नंबर का जो आंसर होगा वो आपका होगा ऑप्शन सी, प्लाज्माइड। सत्ताईस नंबर प्रश्न देखते हैं, तो सत्ताईस नंबर का आंसर जो होगा आपका यह हो जाएगा इको आरवी, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा सत्ताईस का। अट्ठाईस नंबर प्रश्न में देखते हैं, तो अट्ठाईस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, वनस्पति उद्यान, बॉटनिक गार्डन। उनतीस नंबर देखते हैं, तो उनतीस नंबर जो आंसर होगा इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, शुद्ध रेखा।
तीस नंबर का देखते हैं तो तीस नंबर प्रश्न का जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, A and B, A and C दोनों संरक्षण के लिए और प्रिडेशन के लिए, मतलब प्रोटेक्शन एंड प्रोटेक्शन दोनों के लिए किया जाता है। इकतीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, कवक तथा पौधों की जड़ों के बीच में यह जो होता है कव कोमुल एक सजीवी संघ जो होता है वहीं पाया जाता है। बत्तीस नंबर देखते हैं तो बत्तीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, बटरफ्लाई एंड फ्लावर्स में होता है। तैंतीस का पूछा है पीएच मान अमीनो अम्ल का, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा फाइव पाँच दशमलव छः, तैंतीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। चौंतीस नंबर जो है, चौंतीस नंबर का जो है फोटो केमिकल स्मॉग में होता है, क्या होता है इसमें नाइट नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स और S O three P N होता है, तो ये आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा चौंतीस का। पैंतीस नंबर देखते हैं तो पैंतीस नंबर जो है आपका पूछा है तो इसका जो होगा मादा जनन के मार्ग से जो होता है जाता है न्यूक्लियस प्रोसेस, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। छत्तीस नंबर देखते हैं तो छत्तीस नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, एम एनावेना के साथ। सैंतीस नंबर देखते हैं तो सैंतीस नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, endothermic cell division E, option C सही है। अड़तीस नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, गुरु बीजाणु मेगास्कोप मेगास्पोर आपका उनचालीस नंबर हो गया। उनचालीस का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, गाय। मादा जंतु किसके मध्य चक्र होता है तो गाय के चक्र होता है, इसके मध्य चक्र होता है, तो चालीस उनचालीस का जो है डी हो जाएगा। चालीस नंबर का आंसर देखते हैं तो चालीस नंबर का आंसर जो है गोल्डी गोल्जी के द्वारा होता है, गोल्जी कार्य के द्वारा, तो ऑप्शन सी इसका सही है। इकतालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, कोरियन द्वारा होता है। बयालीस नंबर देखते हैं तो बयालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, जनन कोशिका के द्वारा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं तो तैंतालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ब्लास्टोक्रेस्टल। चौवालीस नंबर का जो आंसर होगा आपका वो हो जाएगा ऑप्शन डी, पेरिटोनियल गृहों में आपका आंसर कैविटी, पेरिटोनियल कैविटी। पैंतालीस का आंसर देखते हैं तो पैंतालीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, कार्बन दिनांक, कार्बन डेटिंग के द्वारा जो है किसी भी मनुष्य की आयु मापी जाती है। अड़तालीस नंबर देख लेते हैं, दो क्वेश्चन यहाँ छूट गया है, छियालीस और सैंतालीस जो क्वेश्चन नहीं है। अब अड़तालीस नंबर प्रश्न देखते हैं तो अड़तालीस का जो आंसर होगा आरएनए से जो डीएनए बनता है तो उसे क्या कहते हैं, तो सी डीएनए कहते हैं, इसका आंसर डी होगा। उनचास नंबर प्रश्न देखते हैं तो उनचास नंबर आपका जो है प्रश्न देख लेते हैं। उनचास नंबर प्रश्न है आपका, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, ट्रैक पॉलीमराइज। पचास नंबर देखते हैं तो पचास का जो आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा।
इक्यावन नंबर प्रश्न देखते हैं, मनुष्य के दांत की बीमारी होती है तो किसके द्वारा होती है? तो इक्यावन का जो आंसर होगा वो होगा कवक के द्वारा होता है, फंगल फंगी के द्वारा। आगे देखते हैं, एड्स विषाणु की अनुवांशिक पदार्थ है, तो यह जो बावन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, सिंगल स्ट्रेंज आरएनए है। तिरपन का आंसर देखते हैं तो तिरपन का आंसर जो है आपका ए हो जाएगा, राइबोसोम। चौवन का आंसर देखते हैं तो चौवन का जो आंसर होगा वो आपका बी हो जाएगा, एंटीबायोटिक। पचपन का आंसर जो है मरुस्थलीय अनुकूलन का उदाहरण है, तो ये जो है आपका पचपन का आंसर हो जाएगा ए, अगवे। छप्पन नंबर देखते हैं तो छप्पन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ए और सी, लाइफलेस एंड नेकलेस ये दोनों हो जाता है, तो इसका सी आंसर हो जाएगा। संतावन नंबर देखते हैं तो संतावन नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, काजीरंगा पक्षी अभयारण्य में जो है हुलॉक गिबन पाया जाता है। अंठावन नंबर देखते हैं तो अंठावन का आंसर जो होगा आपका ए हो जाएगा, श्वेद्र प्रजातियाँ जो कि लुप्त में पाया जाता है। रेड डाटा बुक में जो है किस प्रजाति को जो है मतलब बताया गया है, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें सभी। साठ नंबर प्रश्न देखते हैं तो साठ नंबर पूछा है विश्व संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, तो ये पाँच जून को मनाया जाता है। पर्यावरण दिवस को पाँच जून को जो है विश्व पर्यावरण दिवस संरक्षण दिवस मनाया जाता है। इकसठ नंबर प्रश्न देखते हैं तो इकसठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। बासठ नंबर देखते हैं तो बासठ नंबर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, माइक्रोकोन माइक्रोकोविरियम के द्वारा। तिरसठ नंबर प्रश्न देखते हैं तो तिरसठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। चौंसठ का जो आंसर होगा तो ये जो होगा फूल गोभी में होता है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। पैंसठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ग्राफ्टिंग के। छियासठ का देखते हैं तो छियासठ का देखते हैं तो छियासठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ऐसे इस क्वेश्चन में डाउट है क्योंकि यहाँ पर जो है आपको पूछ रहा है ये इसमें पाए पाए जाने वाला जो होता है वीट में बयालीस भी पाते हैं, चौदह भी पाते हैं और सात भी पाते हैं, लेकिन यही एक और लग रहा है तो इसका आंसर यही होगा। शरीर में क्या है एडीए की बॉडी क्या होता है, स्थल है, तो इसका जो आंसर होगा आपका ऑप्शन बी सही है। अड़सठ नंबर देखते हैं, ये लास्ट प्रश्न है, दो प्रश्न और नीचे गायब है। अड़सठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। तो यह जो था biology के answer key था जो कि आपका सेट एफ से था। आज 7 फरवरी है, आपका एग्जाम वाला दिन था, इसलिए आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को आप पूरी तरह से देखेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।